हलो फ्रेंड सर्मेडर्स डेंड इंडेस्टियल फार्मेसी वन बीपी फाइफ जी डो टू टी के इस वीडियो में हम लो यूनिट फाइब में कॉस्मेटिक्स के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग Cosmetics के Introduction में Cosmetics की Definition के बारे में बात करेंगे Cosmetics के हमारे Pharmaceutical Industry में क्या Importance होते हैं उसके बारे में बात करेंगे और Cosmetics के Classification के बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे मेरा नाम है Dr. महंताप सिंग तो चलिए सुरू करते हैं पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना चुनियत Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करे अपने V Farm D Farm का सपना साकार डाउनलोड दिया हैं नाउ तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे Cosmetics हैं उनके बारे में बात करते हैं तो इसके बारे में आप लोग को पता ही है Cosmetics हमारी ऐसी preparation होती है जिसको हम लोग अपने look को या अपने appearance को अच्छा करने के लिए basically use करते हैं इसको हम लोग अपने skin की condition को और अच्छा करने के लिए या अपने skin को repair करने के लिए हम लोग basically cosmetics को या पर use करते हैं तो अगर हम लोग जो हमारा cosmetics है उसकी definition के बारे में बात करते हैं तो according to the drug and cosmetic act 1940 अगर हम लोग इसकी definition के बारे में बात करते हैं तो क्या है Cosmetics have been defined as any article intended to be rubbed, poured or sprinkled or sprayed on or introduced into or otherwise applied to the human body or any other part for cleaning, beautifying, promoting appearance or altering the appearance of any article intended for the use as a component of the cosmetic तो इसको हम लोग यहाँ पर आसान तरीके से कह सकते हैं कि cosmetic हमारी ऐसी preparation होती है जिनको हम लोग अपनी skin के उपर जो हमारी यहाँ पर human body है उसके उपर या तो वो rub करते हैं या उसके उपर वहाँ पर simply हम लोग उसको पोर करते हैं या sprinkled करते हैं या spray करते हैं जो हमारी वहाँ पर human body है उसके उपर या उसके अंदर या हम लोग उसको अपने जो हम लोग उस पर किसी और तरीके से अगर अपनी body के उपर simply उसको apply करते हैं अपनी जो हमारी body है उसको clean करने के लिए उसको वहाँ पर और जो है सुन्दर करने के लिए या जो हमारी body की attractiveness है उसको और अच्छा वहाँ पर करने के लिए या हमारे appearance को simply alter करने के लिए change करने के लिए अगर हम लोग उसको use करते हैं तो वो simply हमारा cosmetic यहाँ पर कहलाता है और अगर कोई हमारा यहाँ पे component है जिसको हम लोग अपने cosmetic के साथ में simply use करते हैं उसको भी हम लोग यहाँ पे cosmetic कह सकते हैं तो एक बार इसको फिर से आसान तरीके से देख लेते हैं कि जो हमारी human body है उसके उपर या उसके अंदर या हम कह सकते हैं वो किसी और तरीके से अगर हम human body है उसके उपर rub करते हैं उसके उपर वहाँ पे हम लोग घिसते हैं अपनी skin या अपनी जो body है उसके उपर डालते हैं उसको हम लोग वहाँ पे sprinkled करते हैं मिंस हलका सा उसको चड़कते हैं या उसको अपने body के उपर spray करते हैं तो अगर हम लोग इसको cleaning के लिए या अपन भी हमारा cosmetic यहाँ पर कहलाता है और अगर कोई भी component है जिसको हम लोग cosmetics के साथ में use करते हैं तो वो भी हमारा cosmetics की ही category में यहाँ पर आता है तो अगर हम लोग कहें तो हम लोग कोई भी preparation को अपने आपको और सुंदर करने के लिए और attractive करने के लिए use करते हैं तो वो simply हमारा cosmetic य cleaning की process है उसके लिए उपयोग हम लोग करते हैं अपने skin का moisturizing है उसके लिए हम लोग इसको यहाँ पर उपयोग करते हैं या हमारे जितने भी होते हैं beautifying हमारे agents होते हैं यह सब यहाँ पर cosmetics के अंतरगत आते हैं तो आसान तरीके से कहें कि अगर हमारी skin को हमें clean करना है तो उसमें जो हम लोग preparation यूज करते हैं उनको भी हम लोग cosmetic ही कहते हैं या cosmetics को हम लोग अपनी skin को clean करने के लिए भी यूज करते हैं अपनी skin को moisturize करने के लिए भी हम लोग cosmetics को यूज करते हैं और अपनी skin को और सुंदर करने के लिए हम लोग cosmetics को simply यहाँ पर use करते हैं उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो भी हमारा body है उसकी जो हमारी होती है यहाँ पर aesthetic appearance है उसको भी enhance करने के लिए हम लोग यहाँ पर simply cosmetics को use करते हैं cosmetics इसमें हमें help करते हैं हमारी जो skin की condition है वो properly हमें उसका appearance अच्छा दिखे उसको enhance करने के लिए हम लो simply cosmetics को यहाँ पर use करते हैं उसके बाद में अगर हम लो बात करते हैं तो इस condition में क्या होता है कि हमारी जो body है उसका जो हमारे अलग-अलग functions होते हैं उसको भी हमारा जो वहाँ पर cosmetic है वो affect भी वहाँ पर बुलना करें और उसको उसके appearance को वहाँ पर simply alter करें उसको simply वहाँ पर change कर दें तो उसको भी हम लो simply cosmetic से indicate करते हैं वो like अगर हम लो बात करते हैं कि जो हमारे आँखों का वो काजल वगएरा है तो वो क्या होता है या जो हमारा लिप्स्टिक वगएरा है वो क्या है कि वो हमारा जो भी organ है आई है या lip है उसके function को change वहाँ पर नहीं करता है बट उसका appearance को वो वहाँ पर अच्छा कर देता ह उसके बाद में अगर हम लो बात करते हैं तो जो भी हमारे यहाँ पर sunscreen वगएरा है यह इस place पर क्या करते हैं कि जो भी हमारी harmful यह UV rays हमें sun से अपने body के उपर पड़ते हुए देखने को मिलती है उससे भी हमारे skin को protect करने का काम करते हैं हमारे body को protect करने का काम करते हैं और अ हमारे wrinkles जो हमारे जोरियां वगएरा है या जो हमारे आखों के एक तरसे नीचे जो dark circle हमें develop होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं उसका जो हमारी वहाँ पे या जो हमारी और skin का हमारा वहाँ पे होता imperfections अगर skin में हो जाते हैं तो उनके treatment में और उनको repair करने में भी हम cosmetic product को simply यहाँ पे use करते हैं तो अगर हमारे skin में जो हमारी जो जुरियां है या जो हमारा age का जो प्रभाव है हमारी skin पे देखने को मिलता है आखों के नीचे अगर काला पनाना start हो जाता है या हमारी skin वहाँ पे हमें perfectly देखने को नहीं मिलती है तो उस condition में उस condition को treat करने में या अपनी skin को repair करने में भी हम लोग cosmetics को यहाँ पे use करते हैं और हमारे जो cosmetic हैं यह हमारे skin के जो infections वगरा है उनके भी treatment में हम लोग cosmetics को यहाँ पे basically use करते हैं तो अगर हम लोग जो भी हमारे cosmetic preparation है उनकी जो हमारी manufacturing, labeling या sales है उसके बारे में बात करते हैं तो यह हमारा drug and cosmetic act है जो की हमारा यह हमारा drug and cosmetic act 1940 है वो इसको इंडिया में बात करें तो यहाँ पे cosmetics का manufacturing, labeling और sales को control करने की जो हमारी authority है वो drug and cosmetic act 1940 यहाँ पे है और इस act का जो हमारा main यहाँ पे motive है एम होता है कि जो भी हमारे harmful हमारे health के लिए जो harmful जो effect है जो की cosmetics से हमें देखने को मिल सकते है उसक तो simply यहाँ पे prevent करने के लिए हम हर किसी चीज को cosmetic की तरह उपयोग नहीं कर सकते हैं हम के वर उनको ही उपयोग कर सकते है जो की हमारे लिए harmful न हो तो हमारे ऐसे component को की जो हमारी manufacturing है labeling है या sales है उसको control करने का जो हमारी authority है वो हमारा drug and cosmetic act 1940 के अंतरगत यहाँ पे होता है अब अगर हम लोग cosmetic के जो हमारे product है उनके classification के बारे हम बात करते हैं तो इसमें जो हमारा cosmetic है उसको हम लो basically चार class में यहाँ पे classify करने का काम करते है इसमें जो हमारा सबसे पहला class है वो है हमारे skin cosmetics उसके बाद में हमारा है hair के जो cosmetic है वो यहाँ पे आते हैं उसके बाद में हमारा जो nail के cosmetics है वो यहाँ पे अलग जो category है उसमें है और अगर हम लोग जो हमारे cosmetic जिनको हम लोग अपने body की hygiene को maintain करने के लिए use करते हैं वो हमारा इसका चौथा class है तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे skin cosmetics है उनके बारे में बात करते हैं तो यह again हमें 4 class में यहाँ पे क्रीम है वो हमारी अलग class है जो अगरा skin के अलगलगी बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारी यहां पर होती है वो cleansing या जो हमारी यहां पर cold cream है वो एक हमारा इसका class होता है उसके बाद में जो हमारी होती है यहां पर foundation या जो हमारी यहां पर होती है तो हमारे hand और जो हमारा होती है body की creams वगएरा वो भी हमारे यहां पर skin cream के अंतरगत आती है और जो हमारी all-purpose cream है वो भी हमारे skin cream के अंतरगत यहां पर simply आती है उसके बाद में अगर हमलों जो powders हैं उनके बारे में बात करते हैं तो यह हमारा जो face के powder है वो एक हमारी यहाँ पर class है उसके बाद में जो हमारे होते हैं वो baby powders है वो हमारी इसकी यहाँ पर अलग class है उसके बाद में जो हमारे compact powders वगरा है वो भी हमारा यहाँ पर skin cosmetics में powder के अंतरगत आते हैं उसके बाद में अगर हम लोग skin के जो हमारे यहाँ पर colors है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे skin के यहाँ पर colors है उसमे प्रोडक्ट होते हैं huh malt यहां प ricört स assez होती है उत बार हम फिर है और हम लोग को यहां पर सलगते हैं नहीं यहां पर यहां पर संस्क्रीन प्रोडक्ट के शू fragen करें हैं तो इसमें हमारा हम बेंकि Jupy Dawn और करते हैं इस सब्सक्राब यहां पर यह बैट यहांmoditas product होते हैं उस वह भी हमारे इसके अंतरगर्थ आते हैं इस जो iskin हमारी जो धूप में यहां पर काली हो जाती है तो जो हमारे सन के कारण जो i Fit में हमारे टोन आता है उसको ठीक करने के लिए product जो है उसको हम लोग यहां पर जो हमारा वो sun होता, वो tan product है, उसके नाम से indicate करते हैं, उसके बाद में अगर हम लोग hair cosmetics के बारे में बात करते हैं, तो जो हमारा यहाँ पे, इस place पे hair के cosmetics हैं, अगर उनको देखें, तो इसमें हमारा जो samples हैं, वो आज आते हैं, हमारे जो यहाँ पे hair tones हैं, वो इसके अंतरगत आते हैं, hair के जो हमारे colors हैं, वो यहाँ पे आते हैं, hair जो हमारे growth के add हैं, ऐसी चीजे जो की hair को grow कराती हैं, hair की growth को promote करती हैं, वो भी हमारे इसके अंतरगत आती हैं, और हमारे hair का जो, हमारा वो remover है वो भी इसके अंतरगत यहाँ पे simply आते हैं उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारे대व कॉस्मेटिक से होंके वारे में बात करते हैं तो इसकेवारा जो होता हो निल हार हॉत ward है यह जो हमारा निल में पालिस गेड़ा है वह िसके अंतरगत आता है और हमारा यहां पर वो nail जो हमारा polish का remover होता है वो भी हमारा nail cosmetics के अंतरगत आता है उसके बाद में अगर हम लोग जो cosmetic हैं जिनको हम लोग hygiene के लिए use करते हैं अगर उनके बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा जो यहां पर dental care हमारी preparations हैं वो आती हैं हमारे toothpaste वगएरा इसके अंतरगत आते हैं और हमारे जो bath के product है जो कि हम soap वगएरा उपयोग करते हैं वो सब इसके अंतरगत आते हैं तो यह हमारे cosmetics हैं उनके simply हमारे simply class होते हैं तो इसमें जो भी मैंने चीजें यहाँ पे ग्रीन से indicate की हैं वो आप का जो cold cream है येभी आप लोगं का thumbs है उसमें है इसम में हम लो cold cream का जो हमारा formulation है introduction है preparation है उसके बारे में आगे के वीडियो में बात करेंगे जो हमारा यहां पर fanicing cream है ये भी आप लोग कि eu m बात करेंगे इनकेvation के बारे में बात करेंगे और इनके method of preparation के बारे में भी detail में बात करेंगे तो I think so जो हमारे cosmetic है उसका introduction आप लोगो अच्छे से समझ में आ गया होगा इसका classification भी आप लोगो properly clear हो गया होगा अगर अभी भी कहीं कोई confusion है तो comment करके पूर सकते हैं इस topic का PDF आपको description में मिल जाएगा इस video को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और ऐसे ही videos को देखने के लिए हमारे channel को subscribe करना बिल्कुल भी न भूले और हमारे app को भी install करना बिल्कुल भी न भूले Thank you